सो फाइनली गाइज आज हमारे पास आ चुकी है टीवीएस की jupiter 110 का latest 2024 model. देखा जाए तो पूरी स्कूटी पूरी तरह से बदल दी गई है। 110 jupiter अब आपको यहाँ पे काफी ज्यादा अपडेटेड फीचर्स के साथ देखने को मिलने वाली है, जिसका लुक भी काफी ज्यादा चेंज किया गया है और इसके जो फीचर्स हैं उसे भी काफी ज्यादा चेंज कर दिए हैं। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको डिटेल में दूंगा, प्राइस से लेकर फीचर्स सारी चीजें बताऊंगा तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि इसमें टोटल आपको छह कलर वेरिएंट देखने को मिलेंगे, जिसमें से ये जो कलर वेरिएंट आप देख पा रहे होंगे ये है galactic copper matte colour variant, काफी प्रीमियम कलर वेरिएंट में से एक है। इसके अलावा इसमें आपको पांच कलर वेरिएंट और मिल जाते हैं। अगर प्राइस की बात की जाए तो टोटल चार वेरिएंट में jupiter 110 को लॉन्च किया गया है, जिसमें पहला वेरिएंट ड्रम वेरिएंट है, दूसरा ड्रम विथ एलॉय है, तीसरा आपको drum with smart X connectivity और चौथा disc with smart X connectivity देखने को मिलेगा। तो ये इसका तीसरा मॉडल है जिसमें आपको ड्रम ब्रेक के साथ स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी मिल जाती है, यानी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। और अगर इसके प्राइस की बात करें तो करंट में इसकी एक शोरूम प्राइस आपको 83,250 रुपीज, तिरासी हजार दो सौ पचास रुपए एक्स शोरूम प्राइस मिलेगी। और कंप्लीट ऑन रोड प्राइस इसकी करंट में आपको एक लाख तीन हजार से एक लाख पांच हजार रुपए, one lakh three thousand to one lakh five thousand के अराउंड में कंप्लीट ऑन रोड प्राइस आपको मिल जाएगी। अब इस फीचर्स में आपको इस स्कूटर में क्या क्या मिलता है उस पर हम फोकस करते हैं। तो फ्रंट में आपको यहाँ पे मेन हेडलैम्प में फुल एलईडी सेटअप हेडलैम्प मिल जाएगा, जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट में आपको फॉलो मी हेडलैम्प टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। अब इसका मतलब क्या है मैं आपको बता दूं कि जब आप अपने इग्निशन को ऑन करके ऑफ करते हैं नाइट के टाइम पे, तो ये इसकी जो लाइट है वो लगभग पांच सेकंड के बाद में बंद होती है। तो ये मुझे काफी सही लगा, विजिबिलिटी काफी क्लियर है, काफी अच्छी विजिबिलिटी आपको मिल जाएगी। अब यहाँ पे देखेंगे तो जो इसके एलईडी डीआरएल लाइट है वो आपको यूनिक डिजाइन के देखने को मिलेंगे। फुल एलईडी डीआरएल लाइट आपको इसमें एक लाइन के शेप में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी प्रीमियम लुक इसको प्रोवाइड करता है। और इसी में आपको इंटीग्रेटेड इंडिकेटर्स लाइट भी देखने को मिल जाते हैं। इंडिकेटर भी आपको इसी में इंटीग्रेटेड देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए कॉर्नर कॉर्नर पे आपको इंडिकेटर भी मिल जाता है, जो कि इनबिल्ट ही रखा गया है। तो फ्रंट से इसके लुक को ये और भी ज्यादा प्रीमियम बना देता है। इलेक्ट्रिक व्हीकल वाली फीलिंग आपको देखने को मिलेगी। इसमें आपको हैजर्ड लाइट स्विच भी मिल जाएगा, बट अगर आप इसका डिस्क वेरिएंट लेंगे तो उसमें आपको हैजर्ड लाइट स्विच भी मिल जाता है। अब फ्रंट ब्रेक पे नजर डालेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है 130 mm का ड्रम ब्रेक। गौर कीजिएगा ये ड्रम वेरिएंट है तो 130 mm ड्रम की साइज आपको मिलेगी। डिस्क वेरिएंट लेंगे तो 220 mm डिस्क की साइज आपको मिल जाएगी। और इसमें आपको कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम का सपोर्ट भी मिल जाएगा। ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स इसमें आपको कुछ इस तरह के देखने को मिल जाएंगे। फ्रंट का जो टायर है 90 बाई 90 का 12 इंच का ट्यूबलेस टायर आपको मिल जाएगा, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन के साथ में, जिसके साइड में आपको साइड रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है। टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन इसमें आपको मिलेगा। जो इसका फेंडर है ये मेटल का है, ये मुझे काफी सही लगा। फाइबर का फेंडर आपको नहीं दिया गया है, बट साइड की जो बॉडी है वो आपको फाइबर की देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपको टीवीएस आई गो असिस्ट की ब्रांडिंग इसमें आपको मिल जाती है। अब ये क्या है मैं आपको इसके बारे में भी बता दूं तो जैसे आप हीरो की बाइक्स यूज करते हैं उसमें आई थ्री एस टेक्नोलॉजी होती है, वैसे ही सेम इसमें टीवीएस में आई गो टेक्नोलॉजी इस स्कूटर में आ चुकी है, जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट में है। तो ये आपके फ्यूल कंजप्शन को और ज्यादा बेहतर कर देता है। अब अगर मीटर कंसोल पे नजर डालें तो मीटर कंसोल यहाँ पे देखेंगे तो मीटर कंसोल पहले से कहीं ज्यादा अपडेटेड हो चुका है, यानी इसका जो मीटर कंसोल है बिल्कुल न्यू डिजाइन का मीटर कंसोल रखा गया है, जिसमें फुल डिजिटल मीटर कंसोल आपको मिलने वाला है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में। अब यहाँ पे देखेंगे तो ऊपर आपको हेलमेट रिमाइंडर भी आपको इसमें मिल जाएगा। अगर आपने हेलमेट नहीं लगाया है तो ये इंडिकेट करता रहेगा कि आपने हेलमेट नहीं लगाया है, तो हेलमेट रिमाइंडर इसमें आपको मिल जाएगा। Welcome note भी मिल जाता है और यहाँ पे ब्लूटूथ सीरियल नंबर भी शो करता रहेगा, जिससे कि आप अपने मोबाइल फोन को आसानी से ब्लूटूथ के सहारे इसमें कनेक्ट कर पाएंगे। ऊपर आपको वॉच भी मिल जाती है, यहाँ पे आपको ओडोमीटर भी मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें आपको सारी चीजें देखने को मिल जाती है, कॉल अलर्ट, एसएमएस अलर्ट, ये सारी चीजें भी इसमें आपको मिल जाती है। सर्विस रिमाइंडर भी आपको इसमें मिल जाएगा। ओडोमीटर के साथ टैकोमीटर, ट्रिप मीटर इसमें आपको मिल जाएगा, फ्यूल मीटर इसमें आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ रेंज मीटर भी मिल जाता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी मीटर भी इसमें आपको मिल जाएगा और एवरेज माइलेज इंडिकेटर भी आपको मिल जाता है। एडिशनल फीचर में इसमें आपको वॉइस असिस्ट नेविगेशन सिस्टम मिलता है, जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट में आपको इस स्कूटर में देखने को मिलेगा। यानी 110 सीसी की किसी भी स्कूटर में अब तक आपको ये फीचर्स नहीं मिलता था, बट अब आपको इसमें ये फीचर्स मिलने वाला है। मीटर कंसोल के साइड साइड में यहाँ पे आपको कुछ टेक्सचर देखने को मिल जाएंगे, जो कि कार्बन फाइबर जैसा लुक प्रोवाइड करते हैं, बट ये कार्बन फाइबर नहीं है, इस चीज का आप नोटिस कर लीजिएगा। स्विचिंग क्वालिटी काफी बेहतर रखी गई है, low beam, high beam, passing switch integrated आपको मिल जाएगा। साइड इंडिकेटर स्विच और हॉर्न स्विच इसमें आपको मिल जाता है और साइड इंडिकेटर स्विच आपको रीसेट स्विच देखने को मिलेगा, जिसे आप आसानी से ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। राइट हैंडल बार पे engine kill on off switch के साथ पावर सेल्फ स्टार्ट स्विच मिल जाता है। इसमें आपको आई गो टेक्नोलॉजी का स्विच इसी में देखने को मिल जाएगा, जिसको आप ऑन कर देते हैं आई गो टेक्नोलॉजी वर्क करने लगता है। तो ये काफी सही लगा। और यहाँ पे आपको वॉइस असिस्ट का स्विच भी देखने को मिल जाएगा। इग्निशन के पास आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, तो ये काफी सही चीज है, आज के टाइम पे बहुत जरूरी और बहुत ज्यादा हेल्पफुल भी है। आप अपने फोन को राइड करते दौरान भी आसानी से चार्ज कर पाएंगे। नीचे आपको अच्छा सा ग्लव बॉक्स भी मिल जाता है। इग्निशन स्विच यहाँ पे आप इस तरह से देख लीजिए, इग्निशन स्विच आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे देखेंगे तो लेफ्ट साइड में आपको फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा, जो कि मुझे काफी ज्यादा सही लगा, क्योंकि फ्यूल टैंक आपको इसका आगे के साइड ही देखने को मिलेगा, तो बार बार आपको सीट को ओपन नहीं करना पड़ेगा फ्यूल फिलअप करवाने के दौरान। और इस पे आपको ई ट्वेंटी की बैचिंग भी मिलेगी, तो श्योर हो जाइएगा कि ये लेटेस्ट ओबीडी टू मॉडल है, जिसमें एथेनॉल मिक्स वाला पेट्रोल पड़ेगा। और यहाँ सेंटर में आपको एक हुक भी देखने को मिल जाता है, तो इसमें आप आसानी से अपना कोई छोटा मोटा कैरी बैग भी कैरी कर पाते हैं। सीट कंफर्ट देखेंगे तो सीट कंफर्ट काफी बेहतर है, फुट स्पेस भी आपको काफी बेहतर मिलेगा। सीट कंफर्ट को काफी ज्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। डुअल टोनिंग सीट पे आपको मिल जाती है, कंफर्ट काफी अच्छा आपको मिलेगा। सीट को ओपन करने के लिए आपको इग्निशन स्विच को ही लेफ्ट साइड घुमाना पड़ेगा तो सीट ओपन हो जाएगी। और अब मैं आपको इसका बूट स्पेस दिखाता हूँ। बूट स्पेस देखेंगे तो यहाँ पे बूट स्पेस आपको काफी जबरदस्त देखने को मिलेगा। jupiter 125 वाला बूट स्पेस इसमें आपको मिल जाएगा, जिसमें आप आसानी से दो हेलमेट रख सकते हैं। ग्रैब रील आपको ब्लैक कलर का मिल जाएगा, एक स्टाइलिश ग्रैब रील मिल जाता है। साइड पैनल पे देखेंगे तो jupiter की ब्रांडिंग आपको थ्री डी एम्बर्ड क्रोम फिनिश के साथ देखने को मिल जाएगी और जो ये साइड का पैनल है ये भी आपको मेटल का ही देखने को मिलेगा। तो इसकी ड्यूरेबिलिटी आपको काफी लॉन्ग लास्टिंग देखने को मिल जाएगी। जो इसका एग्जॉस्ट है उसे थोड़ा सा छोटा और पतला रखा गया है, देखने में ये काफी ज्यादा क्यूट लगता है। और इसमें आपको मफलर कवर भी देखने को मिल जाएगा स्टेनलेस स्टील का। रियर सेक्शन में देखेंगे तो डुअल टोनिंग आपको मिलेगी, ब्लैक और कॉपर गोल्ड का कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा जो कि काफी प्रीमियम लुक प्रोवाइड करता है। और रियर सेक्शन का जो टेल लाइट है वो भी आपको full LED supported tail light देखने को मिलेगा, जिसमें आपको इनबिल्ट इंडिकेटर्स भी मिल जाते हैं। एलईडी ही आपको इंडिकेटर और टेल लाइट मिलेगी। और फर्स्ट इन सेगमेंट एक ऐसी स्कूटी है ये जिसमें आपको इमरजेंसी ब्रेक लगाने पे इसके इंडिकेटर आसानी से इंडिकेट करने लगते हैं। पीछे अगर कोई है, अगर आपने अचानक से ब्रेक लिया तो इसके चारों इंडिकेटर एक साथ ब्लिंक करने लगते हैं। अब अगर इंजन की बात करें तो इसमें आपको 113.3 सीसी का four stroke single cylinder CVTI fuel injected BS6 phase two engine इसमें आपको मिलेगा। 5.9 किलोवाट की मैक्स पावर जनरेट करता है 6500 आरपीएम पे और जो मैक्सिमम टॉर्क है वो आपको 9.8 न्यूटन मीटर का मिलेगा 5000 आरपीएम पे विथ असिस्ट, और 9.2 न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क प्रोवाइड करती है 5000 आरपीएम पे विदाउट असिस्ट। एडिशनल फीचर में इसमें आपको साइलेंट स्टार्ट भी मिल जाता है, तो इंजन की स्मूथनेस आपको काफी ज्यादा बेहतर मिलेगी। तो इंजन काफी रीडिफाइन हो चुका है, इंजन काफी स्मूथ है और काफी बेहतर इंजन आपको मिलेगा, परफॉर्मेंस भी आपको काफी बेहतर मिलेगी। और यहाँ पे आपको किक भी देखने को मिल जाएगा, इनकेस कभी बैटरी डाउन होती है तो आप किक से भी इसे स्टार्ट करके ऑपरेट कर पाएंगे। रियर सेक्शन का जो सस्पेंशन है वो आपको twin tube emulation type shock absorber with three step adjustment suspension आपको मिल जाएगा, जिसे आप आसानी से अपने हाथ से ही एडजस्ट कर सकते हैं। और ये फर्स्ट इन सेगमेंट में ऐसी स्कूटी है जिसमें एडजस्टेबल सस्पेंशन मिलते हैं, जिसे आप आसानी से अपने हाथ से ही एडजस्ट कर पाएंगे। तो ये मुझे काफी सही लगा। आपको सस्पेंशन को एडजस्ट करने के लिए किसी मैकेनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है, हाथ से ही एडजस्ट कर पाएंगे। रियर का टायर भी आपको 90 बाई 90 का 12 इंच का ट्यूबलेस टायर मिलेगा और रियर में आपको 130 एमएम का ड्रम ब्रेक मिल जाएगा। तो कैसी लगी स्कूटर और कैसी लगी वीडियो कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी तरफ से लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को Thank You, नमस्ते, जय हिंद।